नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हमारी चर्चा का क्या विषय है आइए देखते हैं। पिछली कक्षा में हम लोगों ने, यानी कि पिछली वीडियो में हम लोगों ने बात की थी गतिमान आवेश और चुंबकत्व की। हम लोगों ने लॉरेंज फोर्स के बारे में बात की। हम लोगों ने देखा कि कैसे एक चुंबकीय क्षेत्र में किसी आ, किसी करंट कैरिंग वायर यानी कि चालक पर जो है बल चालक पर जो है बल लगने लगता है और हम लोगों ने सक्सेसफुली उसकी गणना की थी। आज हमारी चर्चा का विषय फिर से आप एक बार याद कर लें कि हम जो है कक्षा बारहवीं के लिए एग्जाम सीरीज चला रहे हैं। अभीप्सा के इस प्रयास में एग्जाम सीरीज मिशन 2023 ये हमारा मुख्य लक्ष्य है कि हम आपको आपकी परीक्षाओं की बिल्कुल सफल तरीके से तैयारी करा सकें। और इसी सिलसिले में जो है हम क्या कर रहे हैं कि आपसे previous year questions, important topics, mind map, इन सारी चीज़ों की सहायता से आप तक पहुंचने का प्रयास कर रहे हैं। यदि अभी तक आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आपको तुरंत ये चैनल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि हमारे ज़्यादातर अपडेट्स आपको यूट्यूब पर ही मिलेंगे। लेकिन आपको एक और ख़ास बात बता दें कि ये हमारा जो एप्लीकेशन है ये आपको मिलता है प्लेटफॉर्म में, प्ले स्टोर से जो है आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और यूट्यूब से भी पहले हमारी सारी वीडियोस यहाँ पर आती हैं और यहाँ से न सिर्फ आप हमारी वीडियोस देख पाएंगे बल्कि माइंड मैप और शॉर्ट नोट्स और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स और लॉन्ग डिस्कशन, ये सारी चीज़ों का भरपूर फायदा उठा सकेंगे। तो आज ही हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करें और आइए देखते हैं कि आज हमारी चर्चा किस बात पर है। हम एकसमान चुंबकीय क्षेत्र में आवेश की गति के बारे में बात करते आए हैं। आज हम इस बात इस बारे में दोबारा चर्चा करेंगे। हम लोगों ने क्या देखा था? हम लोगों ने ये देखा था कि किसी भी गतिमान आवेश जिस पर जिस पर Q आवेश हो और जिसका वेग V हो, वो और जो है ये चुंबकीय क्षेत्र से जो कि जिसका मान क्या है B है, अगर थीटा कोण बना रहा हो तो ऐसी स्थिति में इसके ऊपर एक बल लगता है और उस बल का मान है F is equal to Q Q V B Q V B sine theta. अब जो है इस बल के बारे में हमको पता चल गया है, हम जो है इसकी दिशा कैसे पता करेंगे, ये हमारा अगला विषय है। तो हमको इस गतिमान आवेश पर लगने वाले बल की दिशा निकालने के लिए बाएं हाथ का नियम उपयोग करना पड़ेगा। इस बाएं हाथ के नियम में जो है हमारे पास में, आप ध्यान से देखिए तो अगर मैं आप पर बंदूक तान कर बोलूं एफ बी आई तो आपको अमेरिका में जो पुलिस होती है उसकी याद आ जाती है। तो बस आप बाएं हाथ से गोली चलाने वाली एफ बी आई के बारे में याद रखें और यहाँ पर किसका क्या मतलब होता है हम देखते हैं। ये अंगूठा आपको दिखाता है कि किस दिशा में बल लग रहा है, फोर्स एफ। ये हमारी जो तर्जनी है यानी कि इंडेक्स फिंगर है, ये हमको दिखाती है विद्युत चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, तो ये हो गया बी। और यहाँ जो है हमारी मिडिल फिंगर यानी कि हमारी मध्यमा, ये जो है हमको क्या दिखाती है, ये धार विद्युत धारा की दिशा दिखाती है या आवेश की दिशा दिखाती है। तो इस तरीके से जब हम जो है यहाँ पर बात करेंगे एफ बी आई, तो यहाँ पर जो है हम तीनों का तात्पर्य समझते हैं। अब हम यहाँ पर जो है देखते हैं कि किसी गतिमान आवेश के ऊपर कुल मिला के बल कैसे और किस दिशा में लग रहा है। भाई ये देखिए यहाँ पर क्रॉस दिखाई दे रहा है, मतलब चुंबकीय क्षेत्र बाहर से अंदर की ओर जा रहा है। अगला प्रश्न आपसे छोटा सा ये पूछ लेते हैं कि अगर अंदर से बाहर की ओर आ रहा होता तो क्या बोलते, तो यहाँ पर एक बिंदु बना के फिर गोला बना दो, ये बाहर की ओर आता हुआ चुंबकीय क्षेत्र है। तो यहाँ हमारा चुंबकीय क्षेत्र जो कि हमारे इंडेक्स फिंगर से है, ये जो है अंदर की ओर जा रहा है। अब इसके बाद में हम बात करेंगे धारा, यानी कि <clears throat> धारा की यानी आवेश की दिशा। तो ये अंदर की ओर जा रहा है और यहाँ पर जो है आवेश की दिशा नीचे है, तो हमको क्या दिखाई दे रहा है, हमको बल की दिशा अंदर की ओर लगती हुई नजर आ रही है। अब हम जो है जब यहाँ पहुंच जाते हैं तो ये आवेश इस बार भी जो है चुंबकीय क्षेत्र अंदर जा रहा है, लेकिन इस बार धारा की दिशा ऊपर की ओर है, तो हमको अभी भी चुंबकीय मतलब बल जो नजर आ रहा है वो अंदर की ओर नजर आ रहा है। अगर हम यहाँ पर ध्यान दें तो हमको समझ में आएगा कि ये बल जो है वो किससे 90 अंश का कोण बना रहा है, भाई गति की दिशा से 90 अंश का कोण बना रहा है। और हमें पता है कि यदि कोई बल जो है वो गति की ही दिशा में हो तो जो त्वरण उत्पन्न होता है वह उसकी गति में बदलाव करता है। लेकिन यदि कोई बल लंबवत लग रहा हो गति की दिशा से तो यह त्वरण उसकी गति के परिमाण में कोई अंतर नहीं कर सकता, नहीं ला सकता। तो अब क्या लाएगा, सिर्फ दिशा में परिवर्तन कर पाएगा। इस प्रकार से हम देखेंगे कि जिस भी गति से यह आवेश चुंबकीय क्षेत्र में घुसेगा उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, बल्कि इस पर लगने वाला बल केवल उसे गोल गोल घुमाने का कार्य करेगा, क्योंकि वो सतत लगातार इसकी दिशा में परिवर्तन करता जा रहा है, लेकिन उसके परिमाण में कोई अंतर नहीं आ रहा है। अब ऐसी स्थिति में जो है हम क्या देख सकते हैं, हम ये देख सकते हैं कि यहाँ पर कुल मिला के जो बल लग रहा है F बराबर Q V B sine theta, ये जो बल है, या यहाँ पर जो है F बराबर I L B sine theta होता अगर ये चालक होता, तो हम सिर्फ एक आवेश की बात कर रहे हैं। तो अब ये बल जो है असल में किसके भांति व्यवहार कर रहा है, एक गोले में घूम रहे आवेश की केंद्र के ओर लगने वाले बल को हम क्या कहते हैं भाई, इस बल को हम कहते हैं अभिकेंद्रीय बल। क्या बोलते हैं, अभिकेंद्रीय, अभिकेंद्रीय अभिकेंद्रीय बल, ठीक है। और इस अभिकेंद्रीय बल का मान क्या होता है, इसका मान होता है एम वी का वर्ग बटा आर। अब यहां से जो है अगर हम देखेंगे तो दोनों बल समान है, इसलिए इसका मान हो जाएगा F V B. Sine theta हम लोगों ने हटा दिया क्योंकि 90 अंश का कोण बन रहा है और साइन 90 का मान कितना होता है, एक। तो अब जो है क्या क्या चीजें कट रही हैं, यहाँ पर भी वेग है, यहाँ पर भी वेग है, तो हमको एक वेग कटता हुआ नजर आता है, ये यहाँ से ऐसे कट जाएगा। और अब जो है नहीं, यहाँ पे तो Q है ना, क्यू वी बी, तो अब जो है क्यू बी और यहाँ पर एम वी बटा आर। यदि हमें त्रिज्या निकालनी है तो आर वहां भेजेंगे और ये इधर आ जाएगा, तो आर का मान हो जाएगा आर बराबर एम वी बटा क्यू बी, और ये जो है त्रिज्या का मान हो गया। अब बताइए कि को, कोई भी आवेश जो है वो यदि किसी चुंबकीय क्षेत्र में घुसे तो त्रिज्या का मान किन बातों पर निर्भर करता है। पहला, <clears throat> आवेशित कण का द्रव्यमान, ये मास ऑफ इलेक्ट्रॉन या मास ऑफ प्रोटॉन हो सकता है। दूसरा, आवेशित कण का वेग, जितना ज्यादा वेग होगा उतनी ज्यादा त्रिज्या होगी, तो ज्यादा तेज चलता हुआ आ, कण जो है ज्यादा त्रिज्या में दौड़ने का प्रयास करेगा। फिर जितना ज्यादा आवेश होगा उतनी कम त्रिज्या होगी, और जितना जितना तेज यानी कि जितना चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जितनी अधिक होगी उतनी ही कम त्रिज्या होगी। इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, यदि हम आवेश का मान तो अब गतिशील आवेश का मान तो हम नहीं बदल सकते, लेकिन यदि हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता में बाहर से परिवर्तन करने में सक्षम हो तो हम आर के मान में परिवर्तन करने में सक्षम हो जाएंगे, बाकी चीजें तो नहीं बदलेंगे। चलिए अब देखते हैं कि यहां से और क्या चीजें निकाली जा सकती हैं और क्या-क्या जानकारियां पता की जा सकती हैं। ठीक है, तो हम निकालेंगे <coughs> त्रिज्या, वेग, आवर्तकाल एवं आवृत्ति। वेग के लिए हमको तो ये पहले से पता है कि वेग का मान v है, ठीक है। त्रिज्या का मान अभी अभी हम लोगों ने निकाला, क्या निकाला भाई, एम वी बटा क्यू बी, तो ये हो जाएगा एम वी बटा क्यू बी। अब हम बात करेंगे आवर्तकाल की, टी की। <coughs> कोई गतिशील आवेश जो है एक गोलाकार पथ में चल रहा है तो वो उसका आवर्तकाल किसे कहेंगे, एक पूरा गोला कंप्लीट करने के बाद में जब वो उसी बिंदु पर दोबारा पहुंचता है तो उस समय को हम आवर्तकाल कहेंगे। अच्छा, हमको एक और बात जो है जो पता है पहले से, वो क्या है, हमको जो बात पता है वो ये है कि वेग बराबर दूरी बटा समय, दूरी बटा समय, यानी कि यहां पर यहां पर हम ले लेते हैं टाइम, ठीक है, तो डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम। अब यह टाइम के लिए क्या करना पड़ेगा भैया, टाइम के लिए हमको करना पड़ेगा टाइम बराबर दूरी बटा वेग। अच्छा दूरी कितना है, तो भाई वृत्ताकार मार्ग है, मतलब टू पाई आर उसकी परिधि हो जाएगी, तो टू पाई आर मान रख लेते हैं, और वेग तो हमको पहले से पता है तो वेग का मान भी रख देते हैं। लेकिन आर के लिए जो है हमारे पास में क्या कोई दूसरा संसाधन उपलब्ध है, आर बराबर एम वी बटा क्यू बी, तो यहाँ पर हो जाएगा टू पाई गुणा एम वी बटा क्यू बी और पूरे का बटा वी. यहाँ पर से जो चीजें कटेंगी वो काटेंगे तो हमको दिखाई देता है ये वी और ये वी दोनों कट जाएगा, और हमको आवर्तकाल कितना मिल गया, <coughs> हमको आवर्तकाल मिल गया टू पाई एम बटा क्यू बी। ये जो है कुल मिला के क्या हो गया, टू पाई एम बटा क्यू बी जो है ये आवर्तकाल हो गया। तो यहाँ पर हम मान रख देते हैं टू पाई एम बी नहीं, two pi M, two pi M बटा क्यू बी। अब यहाँ पर एक चीज देखना है कि यहाँ पर वेग से कोई फर्क नहीं पड़ता, ना तो त्रिज्या से फर्क पड़ रहा है ना तो वेग से फर्क पड़ रहा है। मतलब ये है कि किसी भी आवेश का आवर्तकाल जो है <coughs> वो सिर्फ दो चीजों पर निर्भर करता है। पहला कि विद्युत क्षेत्र मतलब विद्युत आवेश कितना है और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितनी है। इन दोनों से हम उसकी Frequency यानी कि उसका आवर्तकाल बदल सकते हैं। अब हमको आवृत्ति चाहिए और आवृत्ति मतलब आवृत्ति को हम न्यू से प्रदर्शित करेंगे। आवृत्ति न्यू बराबर एक बटा टी। ये क्या है भाई, <coughs> एक चक्कर में जितने जो है जितना समय लगता है उसका जो है रेसिप्रोकल यानी कि उसका विलोम निकाल देने से हमको प्रति सेकंड लगाए गए चक्करों की संख्या मिल जाएगी, और इस तरीके से आवृत्ति हो जाएगी क्यू बी बटा टू पाई और ये हो जाएगा एम। तो यहाँ तक की जानकारी हमको बहुत अच्छे से हासिल हो गई। अब यहाँ जो है हम एक और बात कर रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं देखिए, हमको पता है कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अगर ऐसी है और यहाँ पर जो है हम लोगों ने यदि आवेश को कैसा भेजा, यदि हम लोगों ने आवेश को चुंबकीय क्षेत्र के बिल्कुल लंबवत भेजा तो वह वृत्ताकार मार्ग में गति करने लगेगी। ये बात तो हमको पता है, ठीक है। तो हम लोगों ने आवेश को ऐसे सीधे सीधे भेजा तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि ये वृत्ताकार मार्ग में घूमने लगेगा। लेकिन ऐसे भेजने की बजाय यदि हम चुंबकीय क्षेत्र से कुछ कोण थीटा बनाते हुए भेजेंगे, यदि हम चुंबकीय क्षेत्र अंदर है ना, तो चुंबकीय क्षेत्र से परफेक्ट 90 अंश के कोण पर अगर हम जो है आवेश को भेजते हैं तो वो वृत्ताकार मार्ग में गति करेगा। लेकिन यदि हम 90 की बजाय 70 या 60 अंश के कोण पर जो है आवेश को भेजेंगे तो क्या वो अभी भी सिर्फ वृत्ताकार मार्ग में गति करेगा? नहीं। इस बात को समझने का प्रयास करें कि यदि जो है <coughs> यहाँ पर जो है कोण थीटा बनता है तो यहाँ पर मिलेगा हमको v sine theta और यहाँ पर मिलेगा v cos theta. नहीं, वहाँ v, v cos theta मिलेगा, यहाँ v sine theta मिलेगा, ठीक है। यहाँ मिलेगा हमको v cos theta और यहाँ पर मिलेगा हमको v sine theta. अब ये v sine theta तो जो है हम लोग को q v b sine theta में, q v b sine theta में, तो इस जगह में जो है हमको v की बजाय v sine theta उपयोग करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो है हम कौन कौन से जो है सूत्र बदल सकते हैं। देखिए त्रिज्या जो है वो एम वी बटा क्यू क्यू बी, तो यहाँ पर नई त्रिज्या क्या हो जाएगी, आर बराबर एम वी साइन थीटा बटा क्यू बी, ठीक है। उसके बाद में जो है हम बात करते हैं कि टाइम Period, तो टाइम Period तो बिल्कुल वैसा ही रहेगा टू पाई एम बटा क्यू बी, इसको तो फर्क ही नहीं पड़ता कि उसकी उसका वेग कितना है, और इसी तरीके से आवृत्ति भी अपरिवर्तित रहेगी। लेकिन हमको एक और महत्वपूर्ण चीज मिल गई, वो ये है <coughs> कि पहले जो है अगर नब्बे अंश का कोण बनाते हुए जो है वो आवेश चुंबकीय क्षेत्र में गमन करता तो वो इसी प्लेन में लगातार गोलाकार मार्ग में चक्कर काट रहा होता। लेकिन क्योंकि इस बार जो है आ, हमारे जो आ, हमारा जो आवेश है उसका जो है उसकी गति का जो है एक हिस्सा, कौन सा वाला हिस्सा, v cos theta, v cos theta जो है वो किस दिशा में है, वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में है। तो इसलिए जो है अब वो वृत्ताकार मार्ग में घूमने की बजाय इस तरीके से जो है आगे बढ़ता बढ़ते भी जाएगी। अब यहाँ पर जो है एक नई राशि आती है कि इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी को हम बोलते हैं पिच, ठीक है। जैसे कि हम जब जो है स्क्रू देखते हैं तो स्क्रू के दो चूड़ियों के बीच की जो दूरी होती है उसे हम कहते हैं पिच। और ये कैसे निकालेंगे, तो पिच के लिए जो है हम क्या देखेंगे कि एक बार जो टाइम Period है जितने में वो अपने पूर्व निर्धारित समय बिंदु पर दोबारा लौट आता है, ये टाइम Period है। तो इसमें जो है यदि हम v cos theta का गुणा कर दें तो जो है <coughs> हमको क्या मिल जाएगा, पिच मिल जाएगा। तो इस तरीके से अब t का मान क्या है, टू पाई एम बटा क्यू बी, तो ये हो जाएगा टू पाई एम बटा क्यू बी गुणा v cos theta, और इस तरीके से जो है हमको क्या मिल जाता है, पिच मिल जाता है, ये वाली दूरी मिल जाती है। इसके अलावा बाकी सारी चीजें जो है वो बिल्कुल जो है वैसी की वैसी ही रहेंगी। यहाँ तक की बात हम लोगों ने सीखी। अब इसके बाद में जो हमारा एग्जाम सीरीज है इसमें अगला वीडियो जो है आपके पास में जो आएगा वो क्या है, हम अगले वीडियो में जो है बात करने वाले हैं साइक्लोट्रॉन की, और साइक्लोट्रॉन से जुड़ी हुई बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियां साझा करेंगे। तो जुड़े रहिए हमारे साथ में, मिलेंगे हम अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।